पर पादस होत के एक बड़ी अप्डेटी कर लेंगे उमान के सुल्तान हैथम बिन तारिख भारत दौरे पर है जिनका राश्पती भवन में आधिकारिक स्वागत किया गया राश्पती द्रौपती मुर्मू और प्रधार मंती नरेंद्र मूदी ने उमान के सुल्तान का स्व पर प्रधारी के साथ साथ व्याफार जैसे तमाम मुद्दों पर जिपक्षिय चर्चा भी दोनों देशों के बीच हुई है उमान के सुल्तान हैथन बिन तारिख भारत दौरे पर है जिनका राश्पती भवन में आधिकारिक स्वागत किया गया गार्ड ऑउनर की तस्वी आपकी ठीव स्टिंग पर इस पुण्य भूवी पर होगा सबसे बड़ा उत्सव अयोध्या में तय है श्रीरा महापर्व सिर्फ न्यूज एथीन इंडिया पर लेकिन गुरुबार देर रात उसने दिल्ली पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया और सुत्रों के मताबेक पूश्टाच में उसने ये कबूल कर लिया कि उसके इशारे पर ही संसद में स्मोक कलर अटैक की साजिश रची गई थी तीम दिन पहले 13 दिसंबर को संसद की सुरक्षा में सेन लगाई गई थी एक ही वक्त पर संसद के अंदर और बाहर ललित के साथियों ने बवाल कर दिया था गटना के वक्त संसद के अंदर लोकसभा में बीजेपी सांसद खगेन मुर्बू अपनी बात रख रहे थी तभी विजिटर गैलरी यानी दर्शक दीरगा से आरोपी सागर और मनोरंजन नीचे कूद गए और वहां हंगामा करने लगे थी पकड़े जाने से पहले उन्होंने जूते में चिपा कर रखा कलर स्प्रे निकाला और उसे हवा में उड़ा दिया ठीक उसी समय संसत के बाहर भी ललित के दो साथी नीलम और अमोल को हंगामा करने के आरोप में पकड़ लिया गया लेकिन इस पूरी साजिश का मास्टर माइंड बताय जा रहा ललित फरार था दो दिनों तक पुलिस उसकी तलाश में हर्याना और राजिस्थान की कई जगों पर चापे मारी करती रहे लेकिन पुलिस तब हैरान रह गई जब गुरुवार बेरात ललित ने ठाने में सरेंडर कर दिया पुलिस सुत्रों के मताबिक वो महेश नाम के अपने दोस्त के साथ पुलिस टेशन पहुंचा जहां पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया फॉरन पुलिस की एक टीम ने उससे पुश्टाज भी शुरू करती दावा है कि पुश्टाज में ललित ने संसद की सुरक्षा में सेंद लगाने से लेकर वहां से फरार होने तक का हर राज उगल दिया क्योंकि संसद के अंदर और बाहर हुई इस संसनी खेज घटना के बाद देश की तमाम सुरक्षा एजेंसियां उसकी तलाश में जुड गई थी सुत्रों का दावा है कि संसद के बाहर स्मोक कलर अटैक का वीडियो बनाने के बाद आरोपी ललित फरार हो गया था पुलिस सुत्रों के मुताबिक कूछताच में ललित ने बताया बलकि उसने एक होटेल में राद बिताई थी डावा है कि महेश नहीं वहां के एक होटेल में ललित के रुकने का इंतजाम करवाया था सुत्रों के मताबिक ललित राजिस्थान से ही लगातार सारी चीज़ों पर नज़र रख रहा था लेकिन जब उसे लगा कि पुलिस की कई टीमें उसकी तलाश में जुटी हैं तो वो महेश के साथ दिल्ली आ गया और फिर बाद में उसने खुद ठाने जाकर पुलिस के सामने सरेंडर कर दे